हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी को BEGS 183 जो हमारी ये बुक है, आज मैं आप सबको इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर कराऊंगी। इससे पहले मैं इस बुक की आपको पूरी सीरीज़ करा चुकी हूँ ब्लॉक्स के थ्रू। मैंने टोटल 3 ब्लॉक्स आपको कराए हैं और उसमें मैंने आपको पूरी बुक कवर अप करा दी है विद नोट्स। ये वाले वीडियो में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर डाल रही हूँ। स्टार्ट करते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें क्रिटिकल रीडर यदि हम बनना चाहते हैं तो हमको कौन-कौन सी टैक्टिक्स या फिर टेक्निक्स हमको यूज़ करनी होंगी, ये वाला हमारा क्वेश्चन है। ये मैं आपको पहले भी चैप्टर वाइज कराया था मैंने, तो मैं आपको करा चुकी हूँ, बट मैं बार आपको इसका दोबारा इसका आंसर दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है ये वाला इसका आंसर जो है। इसमें फर्स्ट हमारी टेक्निक कौन सी होती है, एनोटेटिंग। एनोटेटिंग का मतलब होता है टिप्पणी करना, किसी चीज़ के ऊपर लिखना। जैसे it means recording और taking notes of our reaction, interpretation and question question as we read and the given text. मतलब कि इसका मतलब क्या है कि हम रिकॉर्डिंग करते हैं या टेकिंग नोट्स करते हैं हम हमारे रिएक्शंस का, हमारे इंटरप्रिटेशन का और हमारे क्वेश्चंस का, जो भी हम रीड करते हैं अपने टेक्स्ट के थ्रू। ये बात होती है इसमें एनोटेटिंग में। सेकंड इसमें टेक्निक कौन सी है, टेकिंग इन्वेंटरी, कि हम किस प्रकार से हम मतलब इन्वेंट करेंगे, क्या कैसे हम प्रोसेस करेंगे। तो इसमें क्या होता है, it means listening and categorising. मतलब इसमें हम सॉरी लिस्टिंग है, ये लिसनिंग नहीं लिस्टिंग है। लिस्टिंग और कैटेगराइज करेंगे हम, जो हमने एनोट एनोटेटिंग की थी उसी प्रोसेस को हम आगे लिस्टिंग करेंगे और उसको हम कैटेगराइज कर देंगे। किस लिए? तो क्योंकि हमको एक मीनिंगफुल पैटर्न चाहिए होता है, इसी वजह से। इसके अलावा we need to look for repetition, मतलब हमें रिपीटेशन की हमको इसमें ज़रूरत होगी, लाइक रिकरिंग इमेजेस को, स्टाइलिश फीचर्स को, सच एज रिपीटेड वर्ड्स को, फ्रेजेस को, रिपीटेड एग्जाम्पल्स को। मतलब हमें यदि हम टेकिंग इन्वेंट्री हम स्टेप ले रहे हैं तो हमको रिपीटेशन की नीड होगी, और, और यदि हम रिपीटेशन करेंगे तो हम रिकरिंग इमेज की करेंगे, स्टाइलिश फीचर्स की करेंगे, रिपीटेड वर्ड्स की करेंगे, फ्रेज की, एग्जाम्पल्स की, इनको हम रिपीट करेंगे। इसमें हमारा थर्ड वर्ड है outlining. It means listing the main idea और द जिस्ट। जो मेन आइडिया है और जो जिस्ट है, मतलब जो सार है हमारे टॉपिक का, उसको हम important supporting details in the text, मतलब जिस, जिस वाले पार्ट ने, जिस वाले आइडिया ने या जिस वाले जिस्ट ने इम्पोर्टेंट डिटेल्स को अपने अंदर मतलब सपोर्ट कर रखा है, उसको हम लिस्टिंग कर देंगे और वह वही हमारा होगा आउटलाइनिंग।
इसमें हमारा नेक्स्ट जो हमारी टैक्टिक है, टेक्निक्स है, वो है समराइजिंग, मतलब हम समरी करेंगे। It is extracting the main idea और gist to the text concern, मतलब जो भी हमारा टेक्स्ट है, हम उस टेक्स्ट के जो मेन आइडिया है, उसका सार है, हम उसको, हम उसके समरी कर देंगे। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पे टोटल यहाँ पे इलेवन मतलब जो स्ट्रेटजीज हैं जिनका हम यूज़ करेंगे इसमें। तो इसमें फिफ्थ है सिंथेसाइजिंग, मतलब सिंथेसाइजिंग मतलब क्या होता है, मिश्रण कर देना, इकट्ठा कर देना, मतलब उसको इंटीग्रेट कर देना। मतलब जो हम, जो हमारा, जो हमारे मतलब हमारा खुद का आइडिया है उसको हम इंटीग्रेट कर देंगे, उसको हम मिला देंगे विद the information जो हमने कलेक्ट की है अदर सोर्सेज से, हम उसको मिला देंगे अपने आइडिया के साथ। नेक्स्ट हमारा है कॉन्टेक्चुअलाइजिंग। इसका मतलब क्या होता है कि जो हमारा टेक्स्ट है उसको हम हिस्टोरिकल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट पे हम उसको रख के देखेंगे और चेक करेंगे क्या ये यूज़फुल है या नहीं है। नेक्स्ट हमारा है explaining the significance of figurative language, मतलब हम एक्सप्लेन करेंगे कि क्या सिग्निफिकेंस है फिगरेटिव लैंग्वेज के। Reflecting on challenges to our beliefs and value, हम अपने चैलेंज को और बिलीफ्स को, बिलीफ और वैल्यूज़ को हम चैलेंज करेंगे और उन्हें देखेंगे, हम उनको रिफ्लेक्ट करेंगे कि क्या वो ठीक हैं। नेक्स्ट है evaluating the topic of an argument, हम उस टॉपिक को एवेलुएट करेंगे, हम उसको मूल्यांकन करेंगे, हम उसके ऊपर आर्ग्यूमेंट्स करके देखेंगे। रिकॉग्नाइजिंग इमोशनल मैनिपुलेशन, मतलब हम जो इमोशन हम उसको रिकॉग्नाइज करके देखेंगे। नेक्स्ट है जजिंग द राइटर क्रेडिबिलिटी, मतलब जो राइटर है हम देखेंगे क्या उसने वैध लिखा है, क्या उसने करेक्ट लिखा है, इसमें हम ये चीज़ देखते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन हो गया है। अब हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू। हमारा क्वेश्चन नंबर टू है what do you understand by the term synthesizing. Synthesizing क्या होता है ये मैं आपको अभी बताती हूँ। ये देखिए, synthesizing as a writing strategy. Synthesizing means क्या होता है, presenting facts, ideas and information. मतलब हम प्रेजेंट करते हैं फैक्ट को, आइडियाज़ को और इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन को फ्रॉम वेरियस सोर्सेज, जो हमने कलेक्ट किए हैं बहुत सारे सोर्सेज से, and suggesting way in which, एक और हम एक वे हम सजेस्ट करते हैं in which the sources have a link, और जिनसे सोर्स जो जिनसे मतलब हमने इंफॉर्मेशन प्राप्त की है, कलेक्ट की है, वो कैसे लिंक करते हैं एक दूसरे से, ये होते हैं हमारे synthesizing. For example, facts from a particular article could be extended in other book. मतलब कुछ फैक्ट्स होते हैं पर्टिकुलर आर्टिकल के ऊपर, उसको एक्सटेंडेड फॉर्म में लिखा जाता है दूसरी बुकों में, और arguments in one research paper में be contradicted in other sources. यदि हम एक बुक मतलब हम कोई हमारे रिसर्च पेपर है उस पर हम आर्गूमेंट्स करते हैं तो मतलब उसका भी हमको कहीं ना कहीं कुछ कॉन्ट्राडिक्शन हमको मिल जाएगा किसी भी दूसरे सोर्स में, तो मतलब ये बात यहाँ पे है। इसके अलावा ये देखिए, जो सिंथेसाइजिंग है वो एक क्रूशियल प्रोसेस है ऑफ राइटिंग की, किसी भी टॉपिक को लिखने के लिए। ये आप यहाँ से देख लेना। इसके अलावा यहाँ पे और कुछ इसके बारे में भी है, मैं आपको मेन मेन बता रही हूँ। Specially if you are using multiple resource, यदि हम बहुत सारे रिसोर्सेज हम यूज़ कर रहे हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही क्रूशियल, क्रूशियल प्रोसेस है हमारे लिए synthesizing. To create effective synthesize we must read the old material we have collected. तो जो भी हमारा मटेरियल है हमको उसको अच्छे से पढ़ना होगा, उस पर फोकस करना होगा उस सोर्स पे जिससे हमने अपना जो टॉपिक है, हम जिससे उसके बारे में हम जो भी इंफॉर्मेशन ली है हमको उसको अच्छे से पढ़ना होगा। If we are basing our assignment on multiple source synthesis, we need to pick up relevant arguments, facts from these different articles, books and perhaps a question or two as well as describe the points. मतलब कि जो भी हम आर्गुमेंट्स कर रहे हैं, किसी भी जिस भी सोर्स पे भी कर रहे हैं, तो हमको वहाँ से कुछ फैक्ट्स और आर्गुमेंट्स हमको लेने होंगे दूसरी बुकों से, किसी आर्टिकल से, अपने पॉइंट्स को डिस्क्राइब करने के लिए। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी हो गया है, सिंथेसाइजिंग प्रोसेस क्या होती है। इसके अलावा मैंने इस-, इससे पहले भी आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में बताया कि सिंथेसाइजिंग का मतलब क्या होता है, मिश्रण करना, इकट्ठा मिला के लिखना। जो हमारे, हमारे खुद के आइडिया हैं उनको हम इंफॉर्मेशन के साथ हम उसको इंटीग्रेट कर, कर देते हैं, हम उसका, उसको मिला देते हैं। ये होता है हमारा सिंथेसाइजिंग। ये देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, इसमें हम दो डिफरेंस की बात करेंगे, एक्टिव एंड पैसिव वोकेबलरी और कंटेंट एंड फंक्शनल वर्ड। ये मैं आपको अभी कराती हूँ। ये देखिए, ये एक्टिव वोकेबलरी और पैसिव वोकेबलरी। पहले हम बात करते हैं एक्टिव वोकेबलरी की। इस एक्टिव वोकेबलरी क्या होती है? It refers to the words we already know, जिनको हम पहले से जानते हैं, उनको समझते हैं और उनको हम अपने लैंग्वेज, लैंग्वेज में यूज़ करते हैं, वही होते हैं हमारे एक्टिव वोकेबलरी। इसके अपोजिट देखें तो हम जो पैसिव वोकेबलरी होती है उन, उन वर्डों से हम अनफैमिलियर होते हैं और उनको हम कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं। इसमें सेकंड डिफरेंस क्या है? एक्टिव वोकेबलरी को हम कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं और पैसिव को हम यूज़ नहीं करते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस में। स्मॉलर देन पैसिव वोकेबलरी, जो एक्टिव वोकेबलरी होती है वो पैसिव वोकेबलरी से स्मॉल होती है, बट जो पैसिव वोकेबलरी होती है वो लार्जर होती है एक्टिव वोकेबलरी के कंपैरिजन में। फोर्थ डिफरेंसेस, जो एक्टिव वोकेबलरी होती है उसको हम वर्किंग और फंक्शनल वोकेबलरी भी बोलते हैं, और जो पैसिव वोकेबलरी है उसको हम रिकॉग्निशन वोकेबलरी बोलते हैं, पहचान करने वाली वोकेबलरी बोलते हैं। ये इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे study, eat, work, sleep, meet, famous, E T C. तो ये वर्ड्स हैं जिनका हम मतलब ये हमारे लिए कॉमन वर्ड है जिनको हम यूज़ करते हैं अपने लैंग्वेज में। बट यदि हम पैसिव वोकेबलरी की बात करते हैं तो जैसे देखिए पेरिल, haggard, melancholy, outwit, inflict, delirium, मतलब ये वर्ड्स थोड़े डिफिकल्ट हैं और यही हमारी पैसिव वोकेबलरी होती है जिनको हम कम्युनिकेशन में यूज़ नहीं करते हैं और जिनको हम कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं। तो ये था हमारा डिफरेंस एक्टिव और पैसिव वोकेबलरी में। अब हम इसमें दूसरा डिफरेंस अपना देखते हैं। ये देखिए कंटेंट वर्ड और फंक्शन वर्ड। कंटेंट वर्ड क्या होते हैं? Content word carry information and have a clear meaning. जो कंटेंट वर्ड होते हैं उनमें वो इंफॉर्मेशन कैरी करके रखता है और एक क्लियर मीनिंग होता है उसका। बट जो फंक्शन वर्ड्स होते हैं वो ऑलमोस्ट अब्स्ट्रक्ट मीनिंग रखते हैं, मतलब कि छुपा हुआ उनका मीनिंग होता है और वो हमेशा एक ग्रामेटिकल फंक्शन को वो फुलफिल करते हैं। सेकंड डिफरेंस, जो कंटेंट वर्ड हैं उनको हम ओपन क्लास वर्ड भी बोलते हैं और जो फंक्शन वर्ड हैं उनको हम क्लोज क्लास वर्ड बोलते हैं। कंटेंट वर्ड, जो कंटेंट वर्ड होते हैं उन पे हमेशा स्ट्रेस रहता है, बट फंक्शन वर्ड्स पे कभी भी स्ट्रेस नहीं रहता है। यदि हम बात करें कंटेंट वर्ड की तो इसमें नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब और एडजेक्टिव आ जाएंगे। वहीं फंक्शन वर्ड्स में प्रीपोजिशंस, आर्टिकल, कंजक्शंस ये आ जाएंगे। इसके अलावा हम यहाँ पे एक, एक एग्जांपल और, और भी यहाँ पे हम लिख सकते हैं, जैसे कि नाउन वर्ड्स में किसी का नाम हो गया, जैसे राम, प्रोनाउन में ही she it हो जाएगा, वर्ब में स्लीपिंग हो गया, इस टाइप से। और, और इस वाले में यदि हम बात करें तो, तो ये प्रीपोजिशन से in, below, under, article a and the, conjunction and और, मतलब इस ये भी हम यहाँ पे एक एग्जांपल हम इसका और, और भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन हमारे में भी फाइव नंबर का आएगा तो एटलीस्ट हमारे फाइव पॉइंट्स तो होने चाहिए, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what are homonyms and homophones क्या होते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी। हमारे इस वाले सिलेबस में ये क्वेश्चन नहीं है, बट फिर भी प्रीवियस दो पेपरों में दिया गया है, इसलिए मैं आपको, आपको इस वाले क्वेश्चन ये मैं आपको करा रही हूँ। अभी मैं आपको कराती हूँ ये क्वेश्चन। ये देखिए होमोग्राफ्स और होमोफोन्स। होमोग्राफ्स क्या होता है, ये देखिए अभी मैं आपको कराती हूँ ये क्वेश्चन। ये देखिए होमोफोन्स क्या होते हैं। होमोफोन्स ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनमें हम सेम साउंड यूज़ करते हैं बट डिफरेंट मीनिंग होता है और स्पेलिंग भी डिफरेंट होती है। होमोफोन्स में सिर्फ ये देखिए सेम प्रोनाउंसिएशन होता है बट डिफरेंट स्पेलिंग होती है और सेम साउंड होती है। मतलब कि ये बात करते हैं हम होमोफोन्स की, होमोफोन्स में सेम साउंड डिफरेंट मीनिंग और स्पेलिंग भी डिफर होती है। जैसे यदि हम एग्जांपल ले तो जैसे राइट वर्ड हो गया write, W R I T E write, और सेम वर्ड एक और देखिए आप right, R I G H T, ये वर्ड हो गया, मतलब इन दोनों में साउंड तो हमको सेम आ रही है, राइट राइट, ठीक है, बट दोनों का मीनिंग भी डिफरेंट है, क्योंकि ये तो लिखना और ये सही वाला राइट, और दोनों की स्पेलिंग भी डिफ-, डिफर कर रही है यहाँ पे। तो मतलब ये हमारे क्या हो गए, ये हमारे हो गए होमोफोन्स, मतलब कि साउंड हमारी सेम रहेगी बट मीनिंग भी, मीनिंग भी अलग रहेगा, स्पेलिंग भी अलग रहेगी। यही, यही होते हैं हमारे होमोफोन्स। नेक्स्ट ये यहाँ पे हमारा होमोग्राफ हो गया है। क्वेश्चन में हमारा होमोनियम है, तो मैं आपको हो-, होमोनियम बताती हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, मैं आपको बता दूंगी अच्छे से। होमोनियम्स क्या होते हैं, ऐसे वर्डों का ग्रुप होता है जिसमें, मैं इसको हटा देती हूँ एक बार इसको। होमोनियम में क्या होता है, जो स्पेलिंग होती है और जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो हमेशा सेम होता है। जैसे मैं आपको बताती हूँ अभी, जैसे देखिए आप बैट और दोबारा से देखिए बैट, मतलब यहाँ पे, यहाँ पे मतलब कि स्पेलिंग तो हमारी सेम होगी, प्रोनाउंसिएशन भी हमारी सेम होगी, बट जो मीनिंग होगा वो हमारा डिफ-, डिफर करता है। जैसे कि एक बैट का मतलब तो बल खेलने वाला बल्ला होता है, और एक बैट का मतलब हमारा मतलब कि जो चमगादड़ होता है उसको बोलते हैं ना बैट। इसके लिए मैं आपको इसका एग्जाम्पल और देती हूँ। जैसे वर्ड होता है लेटर, एक तो होता है लेटर जो हम लिखते हैं किसी को, और एक हमारा होता है लेटर, जैसे वर्ड्स हम यूज़ करते हैं लेटर, जैसे हम वर्ड लिखते हैं ना लेटर, मतलब एक तो लेटर हमारा हो गया पत्र जो हम लिखते हैं, और एक हो गया जो लेटर वर्ड्स जो हम यूज़ करते हैं इंग्लिश में, तो मतलब दोनों के यहाँ पे भी मीनिंग दोनों का अलग-अलग हो जाएगा। इसके अलावा एक एग्जांपल और देखिए, जैसे लेफ़्ट होता है हमारा, लेफ़्ट जो वर्ड होता है, एक का मतलब उसको होता है कि मतलब जो तो एक तो राइट नहीं है, मतलब जो लेफ़्ट है, जैसे हमारा हो गया लेफ़्ट, एक होता है लेफ़्ट गो अवे, मतलब इसके दो मीनिंग हो गए यहाँ पे। मतलब कहने का क्या है, होमो, होमोनियम्स जो होते हैं, होमोनियम्स जो होते हैं N Y M S, homonyms जो होते हैं उनमें हमारी स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन तो हमारा सेम रहता है, बट मीनिंग हमारा अलग होता है। सो लेफ्ट वर्ड हो गया, मैंने आपको एग्जांपल दिया, लेटर का एग्जांपल दिया, मैंने आपको बैट का एग्जांपल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं अपना भी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि को-, कोहेरेंस और कोहेंशन क्या होता है जब हम पैराग्राफ लिख रहे होते हैं। तो ये देखिए आप एक मिनट रुकिए, ये देखिए कोहेरेंस का मतलब क्या होता है, जुड़ना, मतलब एक साथ कर देना। Coherence implies that a paragraph should logically and smoothly connect one idea to that next. मतलब कहने का क्या है कि जो कोहरे-, कोहेरेंस होता है उसका मतलब क्या होता है कि वो जो पैराग्राफ होता है वो लॉजिकली और स्मूथली वो कनेक्ट रहे एक आइडिया दूसरे आइडिया के साथ। ये मतलब होता है इसका, किसका मतलब ही जोड़ना होता है कोहेरेंस का मतलब। जो कोहेरेंस होता है वो टेक्स्ट के एक आइडिया को दूसरे आइडिया मतलब जो आइडिया होता है उससे वो लॉजिकली और उसको स्मूथली जोड़े रखता है। इन कोहेरेंट पैराग्राफ में क्या होता है, every sentence contribute to main idea. जो हर सेंटेंस होता है वो कंट्रीब्यूट करता है कि वो मेन आइडिया को वो अपने साथ कंटेन करके रखे। और this help in unity of a paragraph, और यही हेल्प करती है कि हम एक अच्छे से हम एक पैराग्राफ लिख पाते हैं। तो मतलब ये तो हमारी हेल्प करता है कोहेरेंस। नेक्स्ट हम टॉपिक है इसमें कोहेंशन क्या होता है। कोहेंशन का मतलब होता है सामंजस्य बिठाना, तालमेल बिठाना। बाय यूजिंग कोहेंसिव डिवाइसेस और सिग्नल वर्ड्स और साइन पोस्टेज बिटवीन सेंटेंस और at the beginning of the sentence we make a paragraph coherent. मतलब कि जब हम स्टार्ट करते हैं किसी भी पैराग्राफ को लिखने के लिए तो हम कुछ साइन पोस्ट यूज़ करते हैं, हम कुछ सिग्नल्स वर्ड्स यूज़ करते हैं, कोहेंसिव कोहेंसिव डिवाइसेस का हम यूज़ करते हैं। This device help us a writer to move smoothly. मतलब जो ये डिवाइस होते हैं ये हेल्प करते हैं राइटर की कि वो स्मूथली वन सेंटेंस से नेक्स्ट पे जाए एंड शो लॉजिकल रिलेशनशिप वो दिखाए बिटवीन सेंटेंस के। मतलब ये एक तरीका है जिसके थ्रू जो राइटर होता है वो दिखाता है डिवाइस का यूज़ करके कि कैसे एक सेंटेंस दूसरे सेंटेंस से बहुत ही लॉजिकली रिलेशन के साथ वो जुड़ा हुआ है, ये चीज़ वो दिखाता है। इसका मतलब होता है कोहेंशन। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है describe the form of writing. Writing की फॉर्म को हम देखेंगे। ये क्वेश्चन भी हमारा मतलब इससे थोड़ा सा कम रिलेटेड है, पर फिर भी मैंने आपके लिए इसको अरेंज किया है। अभी दिखाती हूँ मैं आपको। यदि हम बेसिकली बात करें तो राइटिंग की फोर फॉर्म्स होती हैं, एक्सपोजिटरी, परसुएसिव, डिस्क्रिप्टिव, नैरेटिव। ये फोर टाइप्स होती हैं राइटिंग की, जिनको हम वन बाय वन करेंगे। जिसमें हमारी फर्स्ट है एक्सपोजिटरी। क्या होता है? जो एक्सपोजिटरी टाइप्स होती है राइटिंग की, इसको यूज़ किया जाता है एक्सप्लेन किसी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए, इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, टू ए ब्रॉडर ऑडियंस को करने के लिए। जो ये एक्सपोजिटरी राइटिंग होती है ये प्रोवाइड करती है हमको एविडेंस देती है, स्टेटिस्टिक्स देती है, रिजल्ट्स देती है और फोकस देती है फैक्ट्स किसी भी टॉपिक के बारे में। ये इसके एग्जाम्पल्स है, देख लेना आप, जैसे news stories, how to articles, text book, business, tech, technical, scientific writing, ये इसके एग्जाम्पल्स। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट इसमें क्या है।
नेक्स्ट हमारा है narrative writing. Often seen in longer writing samples में the purpose of this writing style is to share information. इसका पर्पज़ होता है कॉन्टेक्स्ट के बारे में, ऑफ ए स्टोरी के बारे में। नैरेटिव should include character होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है, सेटिंग होती है, प्लॉट होता है। ये मैं आपको पहले करा चुकी हूँ कि स्टोरी में, नैरेटिव में क्या क्या होता है, ये हमने किया था हमारी प्रीवियस बुक की जो हमने सीरीज की थी उसमें। इसका एग्जाम्पल है short stories, novels, poetry, historical accounts. Next हमारा देखते हैं परसुएसिव राइटिंग क्या होती है। For this writing style the writer is trying to convince the reader of the validity of the certain position of arguments. मतलब जो राइटर होता है वो कोशिश करता है कि वो रीडर को, मतलब वो उसको कन्विंस कर पाए अपने आर्गूमेंट्स के through. Persuasive writing include the writer opinions की बात करता है एंड प्रोवाइड जस्टिफिकेशन वो देता है एंड एविडेंस देता है टू सपोर्टिंग their claims. मतलब जो उसने बात बोली है वो उसको प्रूव करने के लिए जस्टिफिकेशन देगा, एविडेंस देगा, प्रूफ देगा उसको करने के लिए। इसके एग्जाम्पल्स हैं cover letter, letter of recommendation, additional newspapers, op eds, articles, argumentative essays for academic paper, इसके एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम अपना भी। नेक्स्ट हमारा है डिस्क्रिप्टिव क्या होता है। This types of writing is use to depict imaginary to create a clear picture in the mind of the reader. मतलब जो ये राइटिंग का टाइप होता है ये एक इमेजिनरी पिक्चर बना देता है रीडर के माइंड में। This this method help the reader become more connected to the writing by appealing to their sense. जो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग होती है उसमें लिटरेरी टेक्निक्स का यूज़ किया जाता है, जैसे स्माइल्स, मेटाफर्स, एलिगोर्गी, ईटीसी, और वो भी ऑडियंस को बिजी रखने के लिए। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं? Poetry, fictional novels, plays, memories, first hand accounts of events, ये इसके टाइप्स हो गए। हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके अलावा यहाँ पे मैंने इसके लिए एक स्लाइड और रखी है, इसको आप अच्छे से देख लेना एक बार। ये थोड़ा शॉर्ट में दे रखा है, I hope कि आपको दिख रहा होगा क्लियर। इसको देख लेना आप एक बार अच्छे से, कि मैं हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है seventh question, what is study skill क्या होती है और इसके three major types of study skill क्या होते हैं। ये हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, इसको देखते हैं हम अभी। ये देखिए स्टडी स्किल, इससे पहले थोड़ा बहुत मैंने लैंग्वेज के बारे में बता रखा है, इसको देख लेना आप। Next study skill, study skill में भी डिफाइंड एज स्किल, एक स्किल होती है which help, जो हेल्प करती है लर्नर्स की टू स्टडी मोर इफिशिएंटली, कि वो बहुत अच्छे से पढ़ पाए, उसको उसमें हेल्प करती है स्टडी स्किल्स। उसके टू वेज होते हैं इफेक्टिव लर्नर्स बनने के, फर्स्ट डायरेक्टली है, सेकंड इनडायरेक्टली है। ये भी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ।
इसको आप देख लेना एक बार। इसके अलावा इसमें दूसरी एक स्लाइड और है, इसके टाइप्स दे रखे हैं। इसके टोटल थ्री टाइप्स है, gathering skill, storing skill, retrieval skill. इसको भी आप देख लेना एक बार, मैंने इसको अच्छे से बता रखा है। इसके अलावा इसमें एक स्लाइड और है, ये वाली स्लाइड और है, इसमें इसको भी आप अच्छे से देख लेना। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, कॉर्नल नोट टेकिंग मेथड क्या होता है। ये देखिए यहाँ से स्टार्ट है ये वाला क्वेश्चन हमारा। जो कॉर्नल नोट टेकिंग मेथड है, जो ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में आने के बिल्कुल इसके पूरे पूरे चांसेस है, इसको आप अच्छे से कर लेना एक बार। जो कॉर्नल नोट टेकिंग मेथड है उसको डिराइव्ड किया गया है, यहाँ पे डिराइव्ड है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, बाय प्रोफेसर वोल्टर पोक के द्वारा इसको बनाया, मतलब डिराइव किया गया था, जो कि कॉर्नल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। इसके लिए हमको टेबल और डायग्राम की हमको कोई नीड नहीं होती है। और इस वाले नोट्स को हम बहुत सारे मतलब सेक्शंस में इसको डिवाइड किया गया है, जिसमें first title, date, keywords, question that connect points, diagram, study promote, summary, इसके कुछ टाइप्स हैं। इसके अलावा इसमें एक स्लाइड और है हमारी, इसमें फाइव आर एस की बात की गई है, जिसमें कि फर्स्ट है record, reduce, recite, reflect, review, मतलब इसमें फाइव आर एस की बात की गई है। ये हमारा क्वेश्चन है कॉर्नल नोट टेकिंग मेथड, जिसमें ये हमारे टू स्लाइड्स हैं, इनको आप देख लेना अच्छे से। ये क्वेश्चन हमारा टेन नंबर में आने के चांसेस हैं, तो इसको आप अच्छे से कर लेना। इसे ये टेन नंबर के लिए इनफ रहेगा। इसको आप, यदि आप इसको इतना लिख दोगे, क्योंकि टेन नंबर में तो हमको इंग्लिश में तो टू पेज मतलब हमारे भर जाए, मतलब दोनों साइड से, तो वो हमारे लिए इनफ होता है और इतना ही आराम से हो जाएगा। जब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है explain the term paraphrase, précis and summary. और उसमें हम थोड़ा बहुत डिफरेंस देख लेंगे कि उसमें डिफरेंस क्या होता है। दिखाती हूँ मैं आपको इसकी स्लाइड। ये देखिए पैराफ्रेज क्या होता है, मैं इससे पहले भी आपको बता चुकी हूँ इसके बारे में सब कुछ कि पैराफ्रेज क्या होता है। इसका मतलब होता है rewriting something using different words को यूज़ करते हुए विदाउट चेंजिंग, कोई चेंज नहीं करते हैं हम ओरिजिनल मीनिंग में। जो पैरा पैराफ्रेज होता है वो क्लियर होता है और इजीली अंडरस्टूडेबल होता है, जिसको हम अच्छे से समझ सकते हैं। Its purpose is to convey the meaning, इसका मतलब पर्पज़ क्या होता है कि वो मीनिंग को समझा पाए, कन्वे कर पाए टू the original message को भी, जिसको प्रूव करना चाहता है उसको अच्छे से वो समझा सके या हम उसको अच्छे से समझ सकें या अपने वर्ड्स में हम उसको रिस्टेट कर सकें दोबारा से। ये मतलब होता है पैराफ्रेज का। नेक्स्ट है हमारा इसमें प्रेसिस क्या होता है।
जो प्रेसिस होता है इसका मतलब होता है a short version of a speech होता है रिटर्न टेक्स्ट का, ये जो कंटेन करता है मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को, ये होता है प्रेसिस। इसके अलावा जो प्रेसिस होता है ये फॉर्म ऑफ राइटिंग है डेट रिड्यूस, जो रिड्यूस करता है लेंथ ओरिजिनल पैसेज की, उसको ये टू थर्ड कर देता है ओरिजिनल टेक्स्ट को। It retains important ideas retain करता है ये in order to which there is original, जो ओरिजिनल है उसका ये मेन आइडिया को ये इकट्ठा करके रखता है। नेक्स्ट देखिए समरी और टॉपिक था उसमें एक समरी क्या होता है आप सबको पता है। समरी का मतलब होता है समराइज करना ओरिजिनल टेक्स्ट को और मेन आइडिया को होल्ड करके रखना और उसकी थीम को सपोर्ट करना। जो समरी होती है वो क्लियर एंड एक्यूरेट ओवरव्यू देती है किसी भी टेक्स्ट का। ये हमारे समरी टॉपिक था। इसके अलावा आप इसमें से ये भी पढ़ सकते हो, ये भी आपका आपकी हेल्प करेगा। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है इसका कि कौन कौन से स्टेप्स हम इन्वॉल्व करेंगे प्रोसेस अप्रोच ऑफ राइटिंग के लिए। ये मैं आपको अभी कराती हूँ। ये देखिए इसके लिए ये स्टेप्स हैं, ये प्रोसेस रहेंगी। सबसे पहले pre writing, writing, revising, editing, publishing, ये फाइव स्टेप्स हैं जिनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। ये देखिए सबसे पहले प्री राइटिंग। प्री राइटिंग का मतलब क्या होता है? थिंक, सोचना और, और डिसाइड करना। इसमें देख लेना आप इसको एक बार अच्छे से, इसको कैसे क्या कुछ है, क्योंकि मैं ज़्यादा पढ़ूंगी तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा। प्री राइटिंग का मतलब होता है लिखने से पहले हम क्या सोचें, क्या हमको लिखना है, कैसे लिखना है, वही होता है हमारा प्री राइटिंग। सेकंड होता है रिसर्च, if need, यदि नीड है तो रिसर्च करेंगे, टॉपिक आसान है तो हमको हमको रिसर्च करने की कोई भी नीड उसमें नहीं होती है। इसमें हम सर्च करते हैं, मतलब हम इसमें रिसर्च करते हैं। नेक्स्ट हमारा है ड्राफ्टिंग, मतलब हम इसमें ड्राफ्ट बना लेते हैं, जो हमको लिखना है उसके बारे में उसमें हम राइट कर लेते हैं, हम इसमें ड्राफ्ट बना लेते हैं। जैसे पैरा, जैसे पैराफ्रेज कर लेंगे, समरी कर लेंगे, थीसिस स्टेटमेंट दे लेंगे, मतलब इस, इस टाइप से इसमें होता है ड्राफ्टिंग में। नेक्स्ट हमारा है रिवाइजिंग, मेक it better, मतलब हम उस टॉपिक का रिवाइज करेंगे कंटेंट को और उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज, हम उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज कर देंगे, रीअरेंज करेंगे हम वर्ड्स को, सेंटेंस को, पैराग्राफ को, मतलब हम उसको अच्छा बनाने के लिए हम उसको रिवाइज करेंगे, हम उसको रिवाइजिंग करेंगे। ये देखिए इसमें लास्ट है editing and proof reading, make it correct. मतलब एडिटिंग का मतलब क्या होता है कि जो भी एरर हो, चाहे वो स्पेलिंग हो, पंक्चुएशन में हो, ग्रामेटिकल हो, कोई भी एरर हम उसको ठीक करेंगे एडिटिंग करके, और हम उसको प्रूफ रीडिंग देंगे। प्रूफ रीडिंग मैंने आपको बताया था पहले क्या होता है, हम उसको बिल्कुल करेक्ट करके लिखेंगे और उसको हम उसको बिल्कुल बिल्कुल क्लियर करके लिखेंगे।
तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर टेन तक कंप्लीट हो गए हैं जो मैंने आपको अभी कराए हैं। टोटल टेन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको विद आंसर करा चुकी हूँ। I hope कि आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे ये सब, जिसमें कि फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया था कि कौन कौन सी टेक्निक्स होते हैं क्रिटिकल रीडर बनने के लिए जो हमको अप्लाई करनी चाहिए, तो मैंने आपको कराई थी। देखिए एक बार दोबारा से दिखा देती हूँ मैं आपको। इसमें फर्स्ट स्लाइड हम देखती है, इसमें फर्स्ट होता है एनोटिंग, सेकंड हमारी टेकिंग इन्वेंट्री, थर्ड थी हमारी आउटलाइनिंग, फोर्थ समरी करना, नेक्स्ट सिंथेसाइजिंग, कॉन्टेक्चुअलाइजिंग। और इस, इसमें टोटल हमारे इसमें हमने, हमने इसमें इलेवन की हैं टेक्निक्स जो हमने यूज़ की हैं। सेकंड था हमारा सिंथेसाइजिंग क्या होता है, ये मैं अपने मैंने आपको कराया था। ये देखिए इसकी स्लाइड थी जो मैंने आपको दिखाई थी सिंथेसाइजिंग की, सिंथेसाइजिंग क्या होता है इसको आप देख लेना अच्छे से एक बार। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या था, डिफरेंस था एक्टिव और पैसिव वोकेबलरी में और कंटेंट एंड फंक्शनल वर्ड में, तो ये मैंने आपको कराया था। देखिए एक्टिव वोकेबलरी, पैसिव वोकेबलरी, इसके अलावा ये था हमारा कंटेंट वर्ड और फंक्शनल वर्ड। इसमें से मैंने आपको एक लास्ट डिफरेंस भी बताया था कि इसमें हम कौन कौन से वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं और इस वाले में हम कौन कौन से वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था होमो होमोनियम्स और होमोफोन्स के बारे में मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट था हमारा कोहेरेंस एंड कोहेंशन, मैंने आपको कराया था ये वाला भी, ये देखिए ये मैंने आपको कराया था। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था फॉर्म्स ऑफ राइटिंग कौन कौन सी होती है, तो इसमें ये फोर हमारी टाइप्स थी जो मैंने आपको एक एक करके कराई। एक्सपोजिटरी, नैरेटिव, परसुएसिव थी, लास्ट हमारी डिस्क्रिप्टिव थी। ये क्वेश्चन हमने किया था। उसके बाद हमने मैंने आपको ये दिखाई थी इन शॉर्ट में ये वाली स्लाइड, जिसको मैंने कहा था एक बार आप अच्छे से देख लेना, इसको हो जाएगा, शॉर्ट में दे रखा है मैंने आपके लिए। उसके बाद हमने नेक्स्ट क्वेश्चन किया था स्टडी स्किल क्या होती है, ये क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट था। उससे पहले उससे पहले मैंने थोड़ा बहुत यहाँ पे लैंग्वेज के बारे में बता रखा था, इसको भी हम ऐड ऑन कर सकते हैं अपने टॉपिक में। इसके बाद हमने यहाँ पे थ्री टाइप्स देखे थे हमने स्टडी स्किल के, gathering skill, storing skill, retrieval skills, और इनको भी मैंने डिफाइन कर रखा है। जैसे फर्स्ट गैदरिंग स्किल का ये हो गया टॉपिक, स्टोरिंग स्किल ये हो गया, और इसके बाद हमने थर्ड ये देखा था रिट्रीवल स्किल क्या होती है। Then हमारा क्वेश्चन था Cornell note taking method, important question है, जो प्रीवियस मैंने आपको क्वेश्चन बताया है ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्टडी स्किल क्या होते हैं।
और इसके टाइप कौन कौन से होते हैं, ये क्वेश्चन भी हमारा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन। और देन ये वाला क्वेश्चन भी हमारा इंपॉर्टेंट है, कॉर्नल नोट टेकिंग मेथड। जी मैंने आपको बताया था इसमें कौन कौन से इसके सेक्शंस होते हैं, टोटल इसके सेवन सेक्शन हैं। इसके अलावा इसमें फाइव आर एस की भी बात की गई है। ये देखिए recall, reduce, recite, reflect, review, ये फाइव इसमें आर एस की बात की गई है। देन हमने क्वेश्चन किया था पैराफ्रेज, प्रेसेस और समरी, ये क्या होती है। लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या था, राइटिंग प्रोसेस क्या होती है, उसमें हम कौन कौन से स्टेप्स हम यूज़ करते हैं, ये था हमारा। देखो इसमें फर्स्ट स्टेप था हमारा प्री राइटिंग, रिसर्च, देन हमने देखा था ड्राफ्टिंग, फिर हमने किया था रिवाइजिंग, फिर हमने किया था लास्ट में एडिटिंग एंड प्रूफ रीडिंग। ये हमारा कंप्लीट हो गया है। मैंने आपको टोटल टेन क्वेश्चन कराए हैं। आई होप कि आपके एग्ज़ाम में आपको इनमें से कम से कम आपको पाँच से छः क्वेश्चन आपको इजीली देखने को आराम से मिलेंगे। आई होप कि आप इक्कीस से ज़्यादा भी आपको देखने को मिल जाए। यदि आपके लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.